नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंकित और स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel computer chapter में। cpct की सीरीज़ में हम आज की video में जानेंगे जनरेशन्स ऑफ कंप्यूटर्स के बारे में। और आपको बता दूं दोस्तों, cpct की एग्ज़ाम की सीरीज़ में जितने भी टॉपिक्स इस video में और आगे की वीडियोस में पढ़ाएंगे वो केवल cpct ही नहीं बल्कि सारे गवर्नमेंट एग्जाम से जो कंप्यूटर के पार्ट का पेपर होता है उसके लिए उपयुक्त है। दोस्तों, आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हों उसके एक पार्ट में कंप्यूटर से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज का ये video. यहाँ पर हम बात करेंगे जनरेशन्स ऑफ कंप्यूटर्स यानी कंप्यूटर की पीढ़ियों के बारे में। दोस्तों, कंप्यूटर की मेनली फाइव जनरेशन्स हैं। First generation of computer, second generation of computer, third generation of computer, fourth generation of computer और आखिर में फिफ्थ generation of computer. तो दोस्तों, कंप्यूटर की जो पहली जनरेशन थी वो 1942 से लेकर 1955 तक थी। कई बार आपको 1945 भी देखने को मिलेगा, लेकिन अप्रॉक्स में आपको 1942 ही याद रखना है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि पहली जनरेशन के अंदर कंप्यूटर में किस भाषा का आविष्कार हुआ था। फर्स्ट generation of computer के अंदर दोस्तों मशीनी भाषा का इस्तेमाल हुआ था। इंग्लिश में इसे हम मशीन लैंग्वेज भी कहते हैं। दोस्तों, उस टाइम कंप्यूटर केवल जीरो वन ही समझ पाता था और इसी जीरो वन को हम बाइनरी डिजिट या बाइनरी नंबर भी कहते हैं। इसके बाद दोस्तों इसकी स्पीड को मिली सेकेंड में मापा जाता था। मिली सेकेंड में ये काम करने के लिए सक्षम हो चुका था। इसी के साथ आपको याद रखना कि इस जनरेशन में बैच प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल होना शुरू हुआ। अगर दोस्तों आपको बैच प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम या ऑपरेटिंग सिस्टम कौन-कौन से होते हैं और ये कैसे काम करते हैं, इन सब के बारे में आपको नॉलेज नहीं है तो आप जुड़े रहिए हमारे साथ। आगे हम इस सीरीज़ में जब ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में पढ़ाएंगे तो आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कंप्लीट नॉलेज देंगे। फिलहाल हम अपने आज के इस टॉपिक की तरफ आते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया, कंप्यूटर की फर्स्ट जनरेशन में बैच प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल होना शुरू हुआ था। फिर आपको याद रखना, इस जनरेशन के अंदर दोस्तों एनियाक और यूनिवैक कंप्यूटर का आविष्कार हुआ था। इसके बाद दोस्तों इसकी मेमोरी स्टोरेज के लिए पंच्ड कार्ड और मैग्नेटिक टेप का इस्तेमाल किया जाता था। फिर इसके बाद इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई के लिए इसके अंदर वैक्यूम ट्यूब्स का इस्तेमाल हुआ था। तो दोस्तों ये थी फर्स्ट generation of computer के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। आप केवल इतने पॉइंट को ही अच्छी तरह से अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए या इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके आगे फर्स्ट जनरेशन में से कुछ भी नहीं पूछा जाता है, बस आप इतने पॉइंट्स को अच्छी तरह से याद कर लीजिए और नोट कर लीजिए। तो सेकंड generation of computer यानी कंप्यूटर की दूसरी पीढ़ी 1955 से लेकर 1964 तक चली। फिर इसके बाद हम सबसे पहले जानते हैं कि इसकी गति को किस में मापा जाता था। इसकी गति को माइक्रो सेकंड में मापा जाता था। और दोस्तों मेमोरी स्टोरेज के लिए इसमें मैग्नेटिक कोर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल शुरू होने लग गया। फिर इसके बाद बिजली आपूर्ति यानी इलेक्ट्रिसिटी करंट के लिए दोस्तों वैक्यूम ट्यूब्स का इस्तेमाल ना करके ट्रांजिस्टर्स का इस्तेमाल होने लगा। इसमें जिस ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल हुआ दोस्तों उसका नाम था टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम।
फिर इसके अंदर कौन सी भाषा का इस्तेमाल होना शुरू हुआ? तो इसके अंदर असेंबली भाषा का इस्तेमाल होना शुरू हुआ। असेंबली भाषा को हम निमोनिक भाषा भी कहते हैं। निमोनिक का मतलब होता है दोस्तों बड़े शब्दों के लिए छोटा शब्द लिखना, जैसे एडिशन के लिए ऐड और सब्ट्रैक्शन के लिए सब। फिर दोस्तों देखते हैं इस जनरेशन में कौन से कंप्यूटर का आविष्कार किया गया था। तो इस जनरेशन के अंदर आई बी एम चौदह सौ एक और एन सी आर तीन सौ चार का आविष्कार हुआ था। आपने आई बी एम कंप्यूटर के बारे में कहीं ना कहीं तो सुना होगा। अगर आपको इसका फुल फॉर्म नहीं पता है तो इसका full form international business machine होता है। फिर इसके बाद हम कंप्यूटर की अगली जनरेशन की ओर बढ़ते हैं। तो कंप्यूटर की थर्ड जनरेशन की शुरुआत उन्नीस सौ चौंसठ से लेकर उन्नीस सौ पचहत्तर तक थी। तो इस टॉपिक में सबसे पहले हम जानते हैं कि इसकी स्पीड किसमें मापी जाने लगी। इस जनरेशन के अंदर दोस्तों कंप्यूटर की स्पीड को नैनो सेकंड में मापा जाने लगा। इसके बाद इलेक्ट्रिसिटी करंट के लिए इसमें ट्रांजिस्टर की जगह इंटीग्रेटेड सर्किट का इस्तेमाल होने लगा। दोस्तों इंटीग्रेटेड सर्किट जिसे हम आईसी भी कहते हैं, ये बहुत ही बड़ा आविष्कार हुआ था जिसे जैक किल्बी ने किया था। इसके बाद इसमें भी मेमोरी स्टोरेज के लिए मैग्नेटिक टेप का इस्तेमाल हुआ था। फिर इसमें जिस भाषा का आविष्कार हुआ उसे हम हाई लेवल लैंग्वेज कहते हैं, जिसमें फोर्ट्रान, जिसका पूरा नाम फार्मूला ट्रांसलेशन, और कोबोल, जिसका पूरा नाम कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज था। इसमें रिमोट प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल हुआ था। फिर इस जनरेशन के अंदर जिस कंप्यूटर का आविष्कार हुआ वो है I B M three sixty, P D P eight, P D P eleven. चलिए फिर इसके बाद हम कंप्यूटर की चौथी पीढ़ी, फोर्थ generation of computer की तरफ बढ़ते हैं। फोर्थ generation of computer की शुरुआत 1975 से लेकर 1989 तक थी। सबसे पहले इसमें हम जानते हैं कि इस जनरेशन के कंप्यूटर की स्पीड को किसमें मापा जाता था। तो इसकी स्पीड को पीको सेकंड में मापा जाता था, मतलब बहुत ही तेज़ी से कैलकुलेशन करता था और कामों को बहुत ही तेज़ी से प्रोसेस करके आउटपुट देता था। फिर इसके बाद इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई के लिए इसमें माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार होना शुरू हुआ था। इसके बाद मेमोरी स्टोरेज के लिए इसमें विंचेस्टर डिस्क का इस्तेमाल हुआ था। आपने हार्ड डिस्क तो देखी होगी, अगर आप उसे बीच में से काटोगे तो देखोगे कि उसमें एक डिस्क के ऊपर दूसरी डिस्क चढ़ी होती है, यानी एक डिस्क के ऊपर दूसरी डिस्क का चढ़ा होना और डाटा को स्टोर करके रखना विंचेस्टर डिस्क का काम है। इसके बाद इसमें जी यू आई, जिसका पूरा नाम ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस होता है, इस ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल हुआ। अब हम कंप्यूटर में चीज़ों को देख कर काम कर सकते थे। इस जनरेशन की भाषा की अगर हम बात करें तो इसमें डोमेन बेस्ड लैंग्वेज का आविष्कार हुआ। इसके कुछ एग्जाम्पल जैसे कि Java front page, J S P, Java servlet page और S Q L, structured query language, ये कुछ भाषाएं हैं जिनका आविष्कार चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर के लिए किया गया था। कंप्यूटर के आविष्कार की अगर हम बात करें तो इसमें DEC ten, I B M four three four one बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर कंप्यूटर थे। फिर इसके बाद दोस्तों कंप्यूटर की पांचवी और आखिरी पीढ़ी के बारे में बात करते हैं।
तो फिफ्थ generation of computer की शुरुआत 1989 से लेकर अब तक की जा रही है। सबसे पहले अगर स्पीड की बात करें तो इस जनरेशन में भी स्पीड पीको सेकंड में मापी जाती है। इसके बाद दोस्तों बिजली आपूर्ति के लिए इसमें U L S I ultra large scale integrated circuit का इस्तेमाल किया जाता है। फिर बात करें मेमोरी स्टोरेज की तो इसमें hard disk, floppy disk, C D, D V D, pen drive आदि चीज़ों में आप डाटा स्टोर करके रख सकते हैं। इसके बाद आप एक्स्ट्रा में लिखना, इस जनरेशन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का आविष्कार हुआ, जिसे हम हिंदी में कृत्रिम बुद्धिमत्ता भी कहते हैं। तो दोस्तों कंप्यूटर की सारी जनरेशन्स यहाँ पर कंप्लीट होती हैं। इन पांचों जनरेशन्स के इंपॉर्टेंट पॉइंट को आप अच्छी तरह से नोट कर लीजिए। generation of computer में से cpct या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम में इन पॉइंट्स के अलावा एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं आता है। इसके बाद अगले video में हम generation of computer में से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन्हें हम देखेंगे। अगर आपको आज का ये video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें और कमेंट करके इस video से रिलेटेड कोई भी सवाल आप मुझसे पूछ सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ video को शेयर करिए। जाते जाते हमारे चैनल computer chapter को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में दोस्तों, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।